प्राइमरी मेमूरी प्राइमरी मेमूरी क्या है प्राइमरी मेमूरी जैसे हमारी कम्पूटर में रेम होती है और हाल डेक्स तो इसमें से जो रेम है वो प्राइमरी मेमूरी होती है क्योंकि जो काम हम करते हैं कम्पूटर प्राइमरी मेमूरी पर वर्क करता है प्राइमरी मे जो है अगर हम अपने कंपटर कोई भी काम कर रहे हैं तो वहां पर प्राइमरी मेमूरी वर्क करती है इट है जी लिम्टेड कैपसिटी एंड डेटाइज लाश्ट वैन पावरेज स्विच आप इट इज जनरली मेड अप आप सेमी कंडक्टर डवाइस जो प्राइमरी मेमू जो जो बॉलाटाइल है अगर एलेक्स एलेक्ट्रिसिटी है तो डाटा है आपको कंप्पूटर बंद आपका डेटा खतम इडिपेंडेंट मेमूरी है एलेक्रिसिटी पर देज मेमूरी और नोट एज फास्टेश्टर दाटा एंड इंस्टेक्शन रिक्वाइस तो भी टोसेज रिशाइड इन दा मैन मेमूरी इज डिवाइड इंटो सब केटेग्री रेम एंड रॉम ट्रैमरी मेमूरी की सब केटेग्री है रेम एंड रॉम रेम का यह अपल फॉम है रीड रेंडम एक्सेश मेमूरी रॉम का है रीड ओनली मेमूरी चरेक्टर्स और में मेमूरी इसकी में फंक्शन कौन कौन से है प्रैमरी मेमूरी के दीज its a processor semiconductor memory sait it is known as the man memory यह हमारे system की मैन मयमोरी होती है और एक volatile memory और इस डेटा इड ओस्त इंक आइयर का बावर Amen बड़न जाते है पावर कट होती है तो हमारे डेटा का लॉस हो जाता है इस दा बरकेंग मैमोरी ओपड़ कंम्पूटर इत बरकेंग मैमोरी है कम्पूटर की faster than secondary memory जो secondary memory होती है उससे fast है एक कम्पूटर cannot run without the primary memory हम कम्पूटर को बिना primary memory के run नहीं कर सकते हैं उसमें जब तक primary memory नहीं होगी हम कम्पूटर पर कोई भी वर्क नहीं कर सकते हैं वीडियो फसंदाई लाइक कीजिए और चनल को सब्सक्राइब कीजिए